Hello friends, welcome to our YouTube channel. This is Kirti from my school. So आज हम class 8 chapter number 1 of mathematics rational number discuss करने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे इसका Introduction कि इस chapter में है क्या क्या, क्योंकि जब आपको कंप्लीट chapter समझ आएगा then आप इजीली इसके क्वेश्चंस सॉल्व कर पाएंगे। सो, हम इस video में कंप्लीट chapter डिस्कस करेंगे, then हम अपने अगले वीडियोस में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। आपने अपने प्रीवियस क्लासेस में कुछ नंबर्स पढ़े होंगे, जैसे कि होल नंबर, नेचुरल नंबर, ये सब आप पढ़कर आए हैं। सो, अब आपको क्या पढ़ना है? अब आपको पढ़ने हैं Rational Numbers. सो, पहले डिस्कस कर लेते हैं कि जो जो आपने प्रीवियसली पढ़ा है। सो, एक तो आपने क्या पढ़ा है? आपने पढ़े हैं होल नंबर्स। अब आप जल्दी जल्दी से मेरे साथ रिवाइज कीजिए। होल नंबर्स क्या होते हैं? जो ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, zero, one, two, three up to infinity, यही होते हैं। दूसरा क्या पढ़ा था? दूसरा पढ़ा था नेचुरल नंबर्स, राइट। ये कहाँ से स्टार्ट होते हैं? ये होते हैं वन से, one, two, three, four, five up to infinity. तीसरा क्या पढ़ा था? तीसरे पढ़े थे इंटीजर। क्या पढ़े थे? इंटीजर। ये कौन से नंबर होते हैं? इसमें पॉजिटिव और निगेटिव नंबर्स इंक्लूड होते हैं, मतलब सारे पॉजिटिव नंबर आएंगे और सारे निगेटिव नंबर आएंगे, जैसे कि minus two, minus one, zero, one, two, three, four up to infinity, और माइनस में भी अप टू इन्फिनिटी। सो ये क्या हो गए? ये हो गए हमारे इंटीजर। सो अब आपको पढ़ना क्या है? अब आपको पढ़ने हैं rational numbers. So rational numbers क्या होते हैं? देखिए, Rational Numbers वो नंबर होते हैं जिनको हम P अपॉन Q के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, लिख सकते हैं। मतलब अगर हम एग्जाम्पल्स लें, सो क्या हो जाएंगे इसके एग्जाम्पल? जैसे कि कोई नंबर है फाइव अपॉन थ्री, ये क्या होगा हमारा Rational number, क्योंकि इसको हम P अपॉन Q के फॉर्म में लिख सकते हैं। फाइव हो जाएगा P और थ्री हो जाएगा Q। ऐसे ही टू बाई थ्री, ये भी हमारा एक Rational Number है, राइट। अब हो गया वन, क्या ये भी एक Rational Number है? जी हाँ, ये भी एक Rational Number है, क्योंकि वन को हम कैसे लिख सकते हैं? वन को हम लिख सकते हैं वन बाई वन। ये क्या हो गया? P अपॉन Q के फॉर्म में।
अब अगर दिया है सिर्फ फाइव, क्या ये भी Rational Number है? ये भी Rational Number है, इसको हम लिख सकते हैं फाइव अपॉन वन, ये क्या हो जाएगा पी अपॉन क्यू का फॉर्म। सो ये Rational Numbers है। अब बात आती है अगर निगेटिव नंबर आ जाए, ये सब तो क्या थे, ये थे पॉजिटिव नंबर्स। अब अगर आ जाए निगेटिव नंबर्स, क्या वो भी Rational Numbers होते हैं? जी हाँ, निगेटिव नंबर भी Rational Numbers होते हैं, जैसे कि माइनस फाइव बाई थ्री, ये क्या फॉर्म हो गया, ये हो गया माइनस पी बाई क्यू, मतलब इसको भी हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, साइन का इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो, क्या समझा यहाँ से आपने, जिन नंबर्स को हम p अपॉन क्यू के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं वो नंबर होते हैं हमारे Rational Numbers. वो नेगेटिव नंबर्स भी हो सकते हैं और पॉजिटिव नंबर भी हो सकते हैं। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि देखिए आपने इन नंबर्स को p अपॉन क्यू के फॉर्म में एक्सप्रेस किया है, तो यहाँ पर q is not equal to zero होता है। ये क्या है हमारी, ये है हमारी कंडीशन जो कि आपको याद रखनी है कि यहाँ पर डिनोमिनेटर में ज़ीरो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर किसी के भी डिनोमिनेटर में ज़ीरो होगा तो वो नंबर नॉट डिफाइन हो जाता है, इन्फिनिटी हो जाता है, उसको हम डिफाइन नहीं कर सकते। इसलिए Rational Numbers में एक कंडीशन है कि क्यू जो है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए, बाकी वन टू थ्री फोर फाइव कुछ भी हो सकता है। सो आई होप आपको Rational Number समझ आया। अब बात करेंगे हम Rational Number की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो इस चैप्टर में दी हुई हैं, जो कि आपके आगे चलकर एक्सरसाइज में प्रॉब्लम सॉल्व करने में काम आएंगी, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं वन बाय वन। सो सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या है हमारी? पहली प्रॉपर्टी है क्लोजर प्रॉपर्टी। सो देखिए अब ये क्लोजर प्रॉपर्टी क्या है। सो, जो हमारी क्लोजर प्रॉपर्टी होती है उसमें हम चेक करेंगे कि क्या ये एडिशन पर एप्लीकेबल है, मल्टीप्लिकेशन पर, सब्ट्रैक्शन पर और डिवीजन पर। इस प्रॉपर्टी में हम ये देखेंगे कि एडिशन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन करने के बाद जो नंबर आता है क्या वो हमारा Rational Number होता है या नहीं होता है। तो इस प्रॉपर्टी में हम यही चेक करेंगे। तो चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। पहले चेक करेंगे एडिशन पर। ओके, सो यहाँ पर हम दो Rational Number ले लेंगे कोई भी। सपोज हमने नंबर ले लिया सेवन बाई नाइन, एक नंबर ये है हमारा plus two by nine. So हमें एडिशन में क्या प्रूव करना है कि जो इनका एडिशन आएगा क्या वो भी Rational Number होगा। सो, क्या आ जाएगा इनका एडिशन नाइन बाई नाइन मतलब वन, वन बाई वन को हम ऐसे लिख सकते हैं पी बाई क्यू। तो क्या ये एक Rational Number है?
यस, ये एक Rational Number है। सो एडिशन पर ये प्रॉपर्टी एप्लीकेबल होती है। अब चेक करेंगे सब्ट्रैक्शन पर। सब्ट्रैक्शन पर कैसे चेक करेंगे? सेम वैसे ही जैसे एडिशन पर चेक किया। सो, इसका भी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। इसका एग्जाम्पल हमने लिया, सपोज एक नंबर ले लिया three by five minus two by five, ये क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा वन बाई फाइव, क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है। हम सेम डिनोमिनेटर के एग्जाम्पल इसलिए ले रहे हैं जिससे कि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो और कैलकुलेशन इजी रहे, तो आसानी से आप समझ पाएंगे। तो ये क्या हुआ, ये भी एक पी बाई क्यू का फॉर्म आया। सो, क्या ये नंबर रेशनल है? ये नंबर भी रेशनल आया, मतलब ये प्रॉपर्टी सब्ट्रैक्शन में भी एप्लीकेबल है। अब तीसरा क्या चेक करेंगे? तीसरा चेक करेंगे मल्टीप्लिकेशन। सेम वही काम करेंगे जो हमने यहाँ पर एडिशन और सब्ट्रैक्शन में किया। सो क्या करेंगे, दो नंबर लेंगे। सपोज नंबर ले लिया, एक ले लिया two by four multiply three by five. So क्या आएगा मल्टीप्लिकेशन? सिक्स बाई ट्वेंटी या फिर थ्री बाई टेन। सो क्या ये एक Rational Number है? ये भी एक Rational Number है। सो प्रॉपर्टी मल्टीप्लिकेशन पर भी अप्लाई हो रही है। अब तीसरा क्या चेक करना है? तीसरा करना है डिवीजन पर। क्या ये प्रॉपर्टी डिवीजन पर एप्लीकेबल है? तो सेम चीज हम डिवीजन में भी करेंगे। दो नंबर लेंगे, एक नंबर मान लीजिए ले लिया हमने टू बाई थ्री और एक नंबर ले लिया थ्री बाई सेवन। सो अब हमें मल्टीप्लिके डिवीजन में देखना है, तो ये कैसे आ जाएगा? टू बाई थ्री, ये आप ऑलरेडी सीख कर आए हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो ये क्या हो जाएगा? फोर्टीन बाई नाइन। सो क्या ये एक Rational Number है? ये भी एक Rational Number है। तो ये प्रॉपर्टी इस पर भी एप्लीकेबल है, पर यहाँ पर भी एक कंडीशन है। मान लीजिए अगर ये नंबर ऐसे दिया होता, ये वाला, कि two by three divide by zero, तो क्या ये प्रॉपर्टी एप्लीकेबल थी? किसी भी नंबर को जब ज़ीरो से डिवाइड करते हैं तो उसका मतलब क्या हुआ यहाँ से कि q इक्वल टू ज़ीरो आ गया। सो q इक्वल टू ज़ीरो पर क्या ये नंबर Rational Number होगा? नहीं होगा। सो ये एक कंडीशन है कि इसका डिनोमिनेटर जो है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये नंबर डिफाइंड नहीं हो पाएगा। सो, हमारी क्लोजर प्रॉपर्टी जो थी वो एडिशन पर भी एप्लीकेबल थी, सब्ट्रैक्शन पर भी एप्लीकेबल थी, मल्टीप्लिकेशन पर भी एप्लीकेबल थी और डिवीजन पर भी एप्लीकेबल है। सिर्फ एक कंडीशन वहां पर है कि उसका डिनोमिनेटर मतलब दूसरा नंबर जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं वो ज़ीरो नहीं हो सकता है। ओके, सो चलिए बढ़ते हैं अगली प्रॉपर्टी की तरफ। क्या है हमारी अगली प्रॉपर्टी? Commutative property. सो इसमें हम क्या चेक करेंगे? मान लीजिए हमारे पास दो नंबर है, एक नंबर है ए बाई बी, दूसरा नंबर है सी बाई डी। ये दोनों Rational number हैं। तो अब हम इन दोनों को लेकर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी चेक करेंगे और ये प्रॉपर्टी होती क्या है, इसको भी हम एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन चारों पर चेक करेंगे। सो देखिए, जैसे कि अगर हम A plus B plus C by D, A by B plus C by D करें तो क्या ये इक्वल होगा C by D plus A by B के? मतलब इन दोनों को अगर एक्सचेंज कर दिया जाए, पहले इस नंबर को लिख लिया जाए दूसरे वाले को और बाद में पहले वाले को लिख लिया जाए, तो क्या सम उन दोनों नंबर का सेम होता है? तो यही हमें प्रूव करना है इन Rational Numbers. तो चलिए सेम वैसे ही करेंगे हम। सबसे पहले चेक करेंगे एडिशन के लिए। सो क्या हो जाएगा यहाँ से, मान लीजिए हमने एग्जाम्पल ले लिया, एक नंबर हमने लिया टू बाई फोर, दूसरा नंबर हमने लिया थ्री बाई फोर। तो अब हम क्या करेंगे, two by four plus three by four, ये क्या आया फाइव बाई फोर। एक पार्ट तो ये हो गया। अब दूसरा क्या चेक करना है कि क्या three by four plus two by four भी सेम आता है, तो ये भी फाइव बाई फोर आया। ये दोनों क्या आए, ये सेम आए, मतलब ये प्रॉपर्टी एडिशन पर एप्लीकेबल हो जाती है। सो, अब क्या करेंगे, अब हम चेक करेंगे सब्ट्रैक्शन के लिए। ओके, सो सब्ट्रैक्शन के लिए भी हम क्या काम करेंगे, सब्ट्रैक्शन के लिए भी हम सेम काम करेंगे। एग्जाम्पल लेंगे, मान लीजिए एक नंबर ले लिया टू बाई फाइव, दूसरा नंबर ले लिया वन बाई फाइव। सो ये क्या आएगा, ये आ जाएगा वन बाई फाइव। जब हम इनको एक्सचेंज करेंगे, मतलब one by five minus two by five करेंगे, तो अब क्या आएगा, इनका एलसीएम सेम है, तो one minus two equal to minus one by five. तो क्या ये नंबर और ये नंबर सेम है? नहीं है। सो इससे आपको क्या समझ आया, इससे ये समझ आया कि ये प्रॉपर्टी जो है ये सब्ट्रैक्शन पर एप्लीकेबल नहीं है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी सब्ट्रैक्शन पर एप्लीकेबल नहीं है in rational numbers. Okay, so अब हम क्या पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे मल्टीप्लिकेशन पर। जैसे सब्ट्रैक्शन पर पढ़ा वैसे ही मल्टीप्लिकेशन पर अब ये प्रॉपर्टी हम चेक करेंगे। सो सेम काम हम मल्टीप्लिकेशन में भी करेंगे। ये दो नंबर हैं तो हमें क्या प्रूव करना है कि c by d multiply a by b होता है। तो सेम हम वैसे ही करेंगे, एग्जाम्पल लेंगे। मान लीजिए एक नंबर ले लिया two by three multiply four by three, तो ये क्या आया हमारा एट बाई नाइन। अब ये वाला लेना है, अब क्या करेंगे तो four by three multiply two by three, इनको हमने चेंज कर दिया आपस में। सो ये क्या आया एट बाई नाइन। तो क्या ये दोनों इक्वल हैं? हाँ, ये दोनों इक्वल हैं। तो क्या मतलब निकलता है इससे कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो है वो मल्टीप्लिकेशन पर एप्लीकेबल है in rational numbers. So you will find that multiplication is commutative for rational numbers. अब क्या बचता है हमारा? अब बचता है डिवीजन। अब हम चेक करेंगे डिवीजन पर, तो सेम काम हम यहाँ पर भी करेंगे। A by B divide by B by C by D क्या इक्वल होगा C by D divide by A by B के। ये हमें चेक करना है। तो सेम हम एग्जाम्पल लेंगे। मान लीजिए हमने दो नंबर ले लिए, एक नंबर लिया two by three divide by one by three, तो ये क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा two by three multiply three by one, तो ये आएगा टू बाई वन। अब इसका हम चेक करेंगे, ये आ जाएगा one by three divide by two by three, तो one by three multiply three by two, ये क्या आया हमारा थ्री बाई सिक्स, मतलब वन बाई टू। तो क्या ये दोनों सेम हैं? नहीं है। सो इससे क्या समझते हैं आप लोग कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी डिवीजन पर एप्लीकेबल नहीं है। So division is not commutative for rational numbers. I hope आपको ये प्रॉपर्टी समझ आई होगी। अब हम पढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो क्या है, जो कि है हमारी associative property. So associative property में क्या होता है, इसमें हमारे पास तीन नंबर्स होते हैं। जैसे कि अभी हमने कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में दो नंबर्स लिए, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में हमारे पास तीन नंबर्स होते हैं, जैसे कि P by Q, A by B, C by D। ये तीन Rational Numbers को लेकर हम चलेंगे और इनके पेयर बनाकर चेक करेंगे। वो कैसे? सपोज एडिशन के लिए हम सबसे पहले देख रहे हैं, तो क्या होगा, ये ये हो जाएगा P by Q plus A by B plus C by D, या फिर कैसे लिख सकते हैं इसको, P by Q plus A by B plus C by D. मतलब या तो आप पहले वाले नंबर को सिंगल रखकर बाकी दो नंबर को पहले ऐड कर सकते हैं, या फिर पहले दो नंबर को पहले ऐड कर कर तीसरा नंबर उसमें बाद में ऐड कर सकते हैं। ये है हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। इसको मैं थोड़ा शॉर्ट में बताऊंगी, आप इसको खुद से करने का ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज हमने नंबर ले लिया, एक नंबर लिया two by three plus four by three plus one by three. तो ये क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा six by three plus one by three. ये क्या आया? सेवन बाई थ्री। अब two by three plus four by three plus one by three, ये क्या आएगा? ये आएगा हमारा two by three plus five by three equal to seven by three. तो ये दोनों क्या आए? ये दोनों इक्वल आए। सो इससे क्या समझते हैं आप कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी एडिशन पर एप्लीकेबल है, मतलब addition is associative for rational numbers. Same हम सब्ट्रैक्शन में करेंगे, सेम काम हम मल्टीप्लिकेशन में करेंगे और सेम काम हम डिवीजन में करेंगे। मैं इनको लिख देती हूँ कि किस किस प्रॉपर्टी में क्या क्या होगा। सो एडिशन पर क्या होगा? ये P by Q plus A by B plus C by D is equal to P by Q plus A by B plus C by D. Subtraction में क्या होगा? सब्ट्रैक्शन में ये आ जाएगा P by Q minus A by B minus C by D. क्या ये इक्वल होगा? P by Q minus A by B minus C by D के। सो नहीं होगा। सो ये प्रॉपर्टी सब्ट्रैक्शन पर एप्लीकेबल नहीं है, मतलब subtraction is not associative for rational numbers. अब बात करें मल्टीप्लिकेशन की, आप ये प्रॉपर्टी खुद एग्जाम्पल लेकर ट्राई करिएगा, देन आप इजीली इनको कर पाएंगे और आपको समझ भी आएगा। मल्टीप्लिकेशन में क्या आ जाएगा? सेम अगर हम करें P by Q multiply A by B multiply C by D, क्या इक्वल होगा? P by Q multiply A by B multiply C by D के। सो प्रॉपर्टी क्या कहती है कि होगा, मतलब ये मल्टीप्लिकेशन जो है वो एसोसिएटिव होगा for integers. So multiplication is associative for rational numbers. अब एक कौन सा बचता है हमारा? अब बचता है डिवीजन। सो क्या डिवीजन होगा? डिवीजन के केस में क्या हो जाएगा? P by Q divide by A by B divide by C by D. क्या ये इक्वल होगा?
P by Q divide by A by B divide by C by D के। सो ये इक्वल नहीं होगा जब आप एग्जाम्पल लेकर चेक करेंगे। सो ये क्या आ जाएगा? Division is not associative for rational numbers. Okay, so अब हम मूव करते हैं अपनी नेक्स्ट प्रॉपर्टी पर। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है हमारी? वो है हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। इसमें अब हम क्या पढ़ेंगे? ये प्रॉपर्टी भी सेम तीन नंबर को लेकर होती है। इसमें क्या करना होगा, आप सिंपल एग्जांपल से समझिए। मान लीजिए तीन नंबर है हमारे पास ए बी सी। सो ये क्या होगा? A into B plus C ऐसे आपको मिलेगा। तो इसको आप अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो A B plus A C आ जाएगा। यही होगी हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ये प्लस और माइनस दोनों पर एप्लीकेबल है। तो ये अब क्या हो जाएगा माइनस के केस में? A B minus A C. So distributive property आपको कैसे मिलेगी देखने को? जैसे कि आपको क्वेश्चन मिला, उसमें आपको ये दिया हुआ है, तो यहाँ पर क्या होगा, क्या लग रहा है देखने से कि ए कॉमन है, तो A equal to B minus A into B minus C, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं। सो ये जितनी भी प्रॉपर्टीज़ है ये आगे चलकर इसी तरीके से यूज़ होंगी, आप अपनी नेक्स्ट क्लासेस में भी पढ़ेंगे नाइन टेंथ में। सो ये प्रॉपर्टी ऐसे ही यूज़ होती हैं कि आप इसमें से अगर इसको कॉमन ले लें, कॉमन पार्ट को बाहर निकाल लें तो, तो भी उसका आंसर सेम आएगा। यही होती है हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। सो ये प्लस और माइनस दोनों पर एप्लीकेबल होती है। आई होप आपको ये समझ आया होगा। सो, अब और क्या है इस चैप्टर में, हमने कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ ली। एक पढ़ी हमने क्लोजर प्रॉपर्टी, एक कम्यूटेटिव पढ़ा, एक एसोसिएटिव पढ़ा और एक डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी पढ़ा। अब हम क्या पढ़ेंगे? अब हम पढ़ेंगे इसमें एडिटिव इनवर्स। अब ये क्या चीज़ है, देखिए हमारे Rational Numbers क्या होते हैं, किस फॉर्म में होते हैं, पी बाई क्यू। ये है हमारा रेशनल नंबर। अब अगर आपको पूछा जाए कि एडिटिव इनवर्स क्या होता है, सो एडिटिव इनवर्स क्या होगा? एडिटिव इनवर्स होगा उसी का निगेटिव नंबर। इसको हम और क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं निगेटिव। मतलब p बाई क्यू का एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, माइनस पी बाई क्यू। मतलब अगर आप इन दोनों नंबर को ऐड करते हैं तो आंसर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। वही होता है हमारा एडिटिव इनवर्स। अगर आप इसको एक एग्जाम्पल से देखें तो मान लीजिए एक नंबर है टू बाई थ्री, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, माइनस टू बाई थ्री। तो अब अगर आप इन दोनों नंबर्स को ऐड करते हैं two by three plus minus two by three, तो क्या आएगा, जीरो। तो यही होती है हमारी एडिटिव इनवर्स। आपको क्वेश्चन कैसे मिलेंगे, आपको क्वेश्चन मिलेंगे कि इस नंबर का एडिटिव इनवर्स लिखिए, तो आप क्या लिखेंगे, उसमें माइनस लगाकर लिखेंगे, वो होता है एडिटिव इनवर्स। अब जैसे आपने ये एडिटिव इनवर्स पढ़ा, इसी तरीके से एक होता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। क्या होता है? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। अब मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को आप एक नाम और दे सकते हैं, वो क्या होता है? वो होता है रेसिप्रोकल। आपको इसके नाम से ही समझ आ रहा होगा कि इसको हम कैसे लिखेंगे। रेसिप्रोकल मतलब उल्टा कर देंगे उसका। एक हमारा rational number है p by q, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या आ जाएगा? इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आ जाएगा q by p। Multiplicative inverse क्या होते हैं? जिनकी मल्टीप्लाई करने पर हमें वन मिले। तो एग्जाम्पल से देखते हैं, जैसे कि हमने एडिटिव इनवर्स में पढ़ा था, उनको ऐड करने पर हमें ज़ीरो मिला था, तो इसी तरीके से मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में मल्टीप्लाई करने पर हमें वन मिलता है। तो एग्जाम्पल अगर हम ले, मान लीजिए एक नंबर है टू बाई थ्री, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो जाएगा? थ्री बाई टू। तो जब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? Two by three multiply three by two equal to one. इससे ये कैंसिल आउट हो गया, इससे ये कैंसिल आउट हो गया, तो क्या आया? वन। ये हो गया हमारा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। सो इसके क्वेश्चन कैसे मिलेंगे आपको एग्जाम में? इसके क्वेश्चन भी सेम ऐसे ही मिलेंगे कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लिखिए इस पर्टिकुलर नंबर का। मान लीजिए आपको एक नंबर दे दिया टू बाई थ्री या फिर नंबर दे दिया seven by four. So seven by four का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा? जल्दी से बताइए आप लोग। इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा फोर बाई सेवन, यही होगा। सो, ये होते हैं मल्टीप्लिकेटिव और एडिटिव इनवर्स। अब नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा? हमारा नेक्स्ट टॉपिक है representation of rational number on the number line. अब देखिए, आपको नंबर लाइन पता ही है क्या होती है। नंबर लाइन क्या होती है, चलिए एक बार शॉर्ट में समझ लेते हैं। ये हो गया हमारा ज़ीरो। इस नंबर लाइन के दोनों तरफ नंबर्स होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, इस तरफ पॉजिटिव है, इस तरफ निगेटिव नंबर है। कैसे? वन टू थ्री फोर कहाँ तक जाती है ये लाइन? अप टू इन्फिनिटी तक। माइनस में क्या होता है? Minus one, minus two, minus three, minus four, ऐसे करते करते कहाँ तक जाएगी? अप टू इन्फिनिटी तक। ये होती है हमारी नंबर लाइन, नंबर्स को एक लाइन पर रिप्रेजेंट करना। अब इस लाइन पर हम क्या करेंगे? हम Rational Numbers को रिप्रेजेंट करेंगे। और Rational Numbers क्या होते हैं हमारे? Rational Numbers होते हैं p by q के फॉर्म में, जिनमें न्यूमरेटर भी होता है और डिनोमिनेटर भी होता है। सो चलिए देखते हैं कि Rational Numbers को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे हम।
नंबर लाइन पर। तो एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए एक नंबर ले लिया हमने बाई फाइव, तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे नंबर लाइन पर। तो देखिए उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, इसके लिए हमें सबसे पहले ये करना होगा कि हमें ये देखना होगा कि ये नंबर किन दो नंबर्स के बीच में पड़ता है, मतलब ये नंबर कहाँ पर पड़ेगा। ये नंबर वन टू वन और टू के बीच में पड़ेगा, ज़ीरो और वन के बीच में पड़ेगा, या टू और थ्री के बीच में पड़ेगा। भाई ये एक Rational number है, फ्रैक्शन वाला नंबर है, तो ये दो कंप्लीट नंबर्स के बीच में पड़ेगा, राइट। सो इसको हम पहले ये चेक करेंगे कि ये नंबर कहाँ पर लाई करेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए पहले हमें इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। और वैल्यू कैसे आएगी, इसकी वैल्यू आएगी डिवाइड करने के बाद, जब हम थ्री को फाइव से डिवाइड करेंगे। सो थ्री नंबर छोटा है, सो फाइव से डिवाइड नहीं होगा, तो हम क्या करेंगे, पॉइंट के बाद यहाँ पर ज़ीरो ऐड कर लेंगे, तो क्या आएगा, सिक्स टाइम्स इसको ये कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा। सो क्या बचा, ज़ीरो बचा। इस नंबर को देखने से आपको क्या लग रहा है कि ये नंबर कहाँ पर लाई करेगा? ये नंबर ज़ीरो टू वन के बीच में लाई करेगा। वो कैसे, देखिए यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सिक्स आया तो ये नंबर ज़ीरो और वन के बीच में लाई किया। अगर यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स आता तो क्या होता, वन और सिक्स टू के बीच में ये नंबर लाई करता। सेम अगर टू पॉइंट सिक्स आता तो क्या होता, टू और थ्री के बीच में लाई करता। ओके, हमें इसको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना होगा। नंबर होगा हमारा ज़ीरो पॉइंट सिक्स, वन और ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगा। तो नंबर लाइन पर इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, हम एक नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे। सो, ये नंबर जो है पॉजिटिव नंबर है, तो इसको हम पॉजिटिव और निगेटिव दोनों के लिए देखेंगे। इस बार हमने लिया है पॉजिटिव। सो पॉजिटिव नंबर है तो हम सिर्फ ज़ीरो से इसको स्टार्ट कर रहे हैं, ज़ीरो वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके। सो, हमने लिख लिया ज़ीरो और वन के बीच में पड़ेगा, तो हमने दो ही पॉइंट्स इसमें बनाए, ज़ीरो और वन। आगे चलकर कहीं टू थ्री फोर ऐसे आएगा। अभी हम बात करेंगे ज़ीरो और वन की। तो क्या होगा, ज़ीरो और वन के बीच में बहुत सारे पॉइंट्स हैं। यहाँ पर इसका डिनोमिनेटर क्या है, फाइव है, तो इसके बीच में हम कितने नंबर्स बनाएंगे, हम बनाएंगे पांच नंबर्स, मतलब इसको पांच पार्ट्स में हम डिवाइड करेंगे, क्योंकि डिनोमिनेटर क्या है, फाइव। डिवाइड किससे कर रहे हैं? फाइव से। अगर यहाँ ये नंबर होता थ्री बाई सिक्स तो हम इसको छः पार्ट्स में डिवाइड करते, थ्री बाई फोर होता तो चार पार्ट्स में डिवाइड करते। ओके, सो ये है थ्री बाई फाइव। तो हम इस लाइन को यहाँ से यहाँ तक पांच पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे जीरो से वन के बीच में। One two three four five. So क्या आएगा ये नंबर? एक होगा हमारा one by five, two by five, three by five, four by five और ये क्या होगा? फाइव बाई फाइव मतलब वन। ओके, अब आपको समझ आया होगा कि हमने इसको पांच पार्ट्स में क्यों डिवाइड किया, क्योंकि जब लास्ट में फाइव बाई फाइव आया तो ये आ गई वैल्यू वन। सो नंबर क्या है हमारा? थ्री बाई फाइव। तो नंबर कहाँ पर पड़ा? यहाँ पर पड़ा। सो था ना इजी। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, किसी फ्रैक्शन नंबर की वैल्यू निकाल लेनी है। उससे क्या होगा, उससे हमें पता चल जाएगा कि नंबर किन दो नंबर्स के बीच में पड़ रहा है, और जब हमें ये पता चल जाएगा तो हम इजीली उसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं उसको लाइन पर ड्रॉ करके। अब हम इसी को माइनस में देखेंगे। मान लीजिए ये था हमारा minus three by four five. So क्या आई वैल्यू? माइनस के जीरो पॉइंट सिक्स। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम चेक करेंगे निगेटिव लाइन पर। सो ये ली, ले लिया आपने ज़ीरो और ये ले लिया माइनस वन। अगेन हम इसको पांच पार्ट्स में डिवाइड करेंगे क्योंकि डिनोमिनेटर हमारा फाइव है। So one two three four five. कैसे लिखेंगे? Minus one by five, minus two by five, minus three by five, minus four by five, minus five by five equal to minus one. तो वैल्यू क्या है हमारी? थ्री बाई फाइव। कहाँ है थ्री बाई फाइव? ये रहा हमारा थ्री बाई फाइव। सो इस तरीके से इसका निगेटिव में रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा नंबर लाइन पर। सो आई होप आपको समझ आया होगा कि Rational Numbers का रिप्रेजेंटेशन हम कैसे करते हैं नंबर लाइंस पर। अब क्या बचता है? अब बचता है इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक। उसके बाद हम क्या करेंगे? उसके बाद हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज। जब आपको ये टॉपिक्स क्लियर होंगे देन आपको एक्सरसाइज को करने में बहुत ही आसानी होगी। सो चलिए लास्ट टॉपिक पढ़ते हैं हमारा, rational number between two rational numbers. क्या समझ आया? इससे हमें समझ आया कि हमें rational number पता करना है बिटवीन टू Rational Numbers. अगर हमारे पास दो Rational Numbers दिए हुए हैं तो हमें निकालना है कि उन दो Rational Numbers के बीच में कितने Rational Numbers हो सकते हैं। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं।
मान लीजिए हमने एक एग्जाम्पल ले लिया, दो नंबर है हमारे, एक है टू बाई फाइव, एक है वन बाई थ्री। अब हमें पता करना है इन दो नंबर्स के बीच में कितने Rational Numbers मौजूद हैं। तो वो हम कैसे पता करेंगे? देखिए, जब हमें simple numbers like natural number के बीच में नंबर पता करने होते हैं तो आप क्या करते हैं, मान लीजिए मैंने आपसे पूछा वन और फाइव के बीच में नंबर्स बताइए कितने नंबर हैं, तो आप इजीली बता सकते हैं टू थ्री फोर, ये थे नेचुरल नंबर, तो आपने इजीली बता दिया। अब क्या है हमारे पास, अब है हमारे पास फ्रैक्शन वाले नंबर्स, Rational Numbers. सो इन नंबर्स को हम कैसे बताएंगे कि इनके बीच में कितने नंबर्स हैं। सो, हमें करना ये होगा कि हमें इनका कॉमन मल्टीपल देखना होगा डिनोमिनेटर का। भाई देखिए, दोनों नंबर्स का डिनोमिनेटर जो है वो अलग-अलग है, तो हमें सबसे पहला काम क्या करना होगा, दोनों नंबर्स का डिनोमिनेटर सेम करना होगा। सो डिनोमिनेटर सेम करने के लिए क्या करेंगे, उनका मल्टीपल देखेंगे, दोनों का मल्टीपल जो सेम हो। सो, ऐसा कौन सा मल्टीपल, मल्टीपल है फाइव और थ्री के बीच में, सबसे छोटा मल्टीपल जो कि सेम है वो है फिफ्टीन। सो, इस नंबर को टू बाई फाइव को फिफ्टीन करने के लिए क्या करना होगा, थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा दोनों में। जब हमें डिनोमिनेटर को फिफ्टीन करना होगा तो हमें ऊपर नीचे दोनों साइड थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा। तो ये नंबर क्या आ गया, ये आ गया सिक्स बाई फिफ्टीन। सेम काम हम दूसरे नंबर के साथ करेंगे। दूसरा नंबर है हमारा वन बाई थ्री। इसको हमें क्या करना है, डिनोमिनेटर को फिफ्टीन करना है। कैसे होगा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में फाइव से मल्टीप्लाई करके, तो क्या आ जाएगा फाइव बाई फिफ्टीन। सो क्या हुआ ये, अब नंबर हमारे बन गए सिक्स बाई फिफ्टीन और फाइव बाई फिफ्टीन। तो हमें क्या पता करना है कि दोनों के बीच में कितने Rational Numbers पड़ते हैं। तो क्या करेंगे हम, हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे नंबर लाइन पर। मान लीजिए ये है ज़ीरो, अब आगे चलकर क्या होगा one two three four five up to कितने हम पार्ट्स करेंगे बीच में, फिफ्टीन। डिनोमिनेटर क्या है फिफ्टीन, तो कहाँ तक करेंगे, वन से स्टार्ट करेंगे, one by fifteen, two by fifteen, three by fifteen, four by fifteen up to fifteen by fifteen. ये हो जाएगा five by fifteen, six by fifteen up to five by fifteen. तो कितने नंबर्स पड़े इसके बीच में, ये सब नंबर इसके बीच में आ गए। सो इससे हमें क्या पता चल रहा है, देखिए हमने इसके डिनोमिनेटर को अपने मन से फिफ्टीन किया था, मतलब इनके मल्टीपल तो और भी हो सकते थे, जैसे कि एक मल्टीपल है फिफ्टीन, एक है थर्टी, एक है सिक्सटी, ऐसे इनके बहुत सारे मल्टीपल हो सकते हैं। ये हमने सबसे छोटा मल्टीपल लिया था जी। यहाँ पर हम थर्टी ले लें, सिक्सटी ले लें, नाइन्टी ले लें। सो, जब हम इनके मल्टीपल बढ़ाते जाएंगे तो नंबर्स भी बढ़ते जाएंगे। तो क्या मतलब है, हम वो नंबर्स काउंट नहीं कर सकते। इनके बीच में जो नंबर्स हैं वो काउंटलेस हैं। These are countless numbers. So इसके साथ ही हमारा चैप्टर ख़त्म हो जाता है। हमने सारे टॉपिक्स जो है वो पढ़ लिए हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि आपको बहुत ही इजी लगने वाले हैं क्योंकि आपने पूरा चैप्टर अच्छे से समझ लिया है। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में विद एग्जाम्पल्स। सो तब तक के लिए thank you and bye bye and please like, share and subscribe our YouTube channel.